So hey guys, welcome back to your channel Trading University. So guys, एक और बेहतरीन analysis की वीडियो रहेगी आप लोग के लिए। आज हम, क्योंकि कल आज मैं आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ, सेवनटीन्थ अप्रैल का दिन है, आज हमारा वेडनेसडे का दिन रहने वाला है। First of all guys, wishing you very happy Ramnavami. आज हमारा गेस्टेड हॉलीडे है। कल का जो दिन रहने वाला है, क्योंकि कल हमारी Nifty की एक्सपायरी रहने वाली, थर्सडे का दिन रहने वाला है, एटीन्थ अप्रैल की डेट रहने वाली है। क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहेंगे आप लोगों के लिए एक्सपायरी के लिए? एक्सपायरी एक एक्सपायरी स्पेशल वीडियो आज मैं आप लोग लेके आ चुका हूं। सो गाइज, आज हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि आपको पता है बहुत ही ज्यादा स्विंग हमारे सारे इंडेक्सेस ने बनवाया, बनाया था, क्योंकि एक मैं बोलूंगा ग्लोबल सेंटिमेंट जो था वो काफी ज्यादा नेगेटिव हो गया था ओवर the weekend. अगर मैं प्रीवियस वीकेंड की बात करूं, क्योंकि उसमें मतलब मैं बोलूंगा एक वॉर का जो सिनेरियो एक ग्लोबल लेवल पर बना था, उसकी वजह से मार्केट्स ने उसको रिएक्ट किया था। ट्वेंटी टू थाउजेंड, अगर मैं आप लोगों को पेन लगा देते हैं पहले। गाइस, अभी मैंने आप लोगों के लिए वन आवर टाइम फ्रेम पे चार्ट लगा रखा है। अभी जो हमारा रिसेंट का हाई बना था वो बना था twenty two thousand seven hundred and seventy five का, ठीक है। ये हमारा ऑलमोस्ट एटी एच था। अगर मैं बात करूं Nifty की, Nifty का ऑल टाइम हाई था, और वहीं से हमें एक शार्प सेलिंग देखने को मिली थी जब इसने twenty two, twenty two thousand two hundred and seventy five का लेवल टेस्ट किया था। क्योंकि अभी मैं आपको बताऊं कि क्योंकि जो ग्लोबल सेंटिमेंट था वो काफी ज्यादा नेगेटिव था ओवर the weekend, जैसे मैं आपको बताया एक वॉर का सिनेरियो जो बन गया था। गाइस, अगर मैं क्लोजिंग प्राइस की बात करूं, जो हमारा Nifty का लास्ट ट्रेडिंग डे का क्लोजिंग प्राइस था हमारा, वो था हमारा twenty two thousand one hundred and seventy seven का, ठीक है। ये हमारा क्लोजिंग प्राइस रहने वाला था, ठीक है, और अभी भी यही क्लोजिंग प्राइस था हमारा। अगर मैं बात करूं लास्ट ट्रेडिंग डे पे, अगर मैं बात करूं आपके ट्यूसडे के दिन की, जब हमारी bank nifty और फिन Nifty दोनों की एक्सपायरी हुई थी, so bank Nifty was down approximately two eighty eight point, which is zero point six zero point negative. अगर मैं Nifty की बात करूं तो Nifty was down one twenty minus one twenty four point, which is approximately zero point five six percentage. Guys, अगर मैं सी एन एक्स फाइनेंस की बात करूं, C N X finance was down forty six point seven points, which is approximately zero point two two percent negative. Guys, I hope आपको ये बेसिक चीजें जो अभी तक हमने, अभी तक हमने बात करी Nifty के बारे में वो क्लियर हो गई होंगी। गाइस, अब कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स डिस्कस कर लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं आप लोगों के लिए कल की एक्सपायरी के लिए। जैसे कि हमने बात करी twenty two, twenty two thousand one hundred seventy seven की हमें क्लोजिंग देखने को मिली थी। गाइस, अगर मैं एस वन की बात करूं, वन आवर टाइम फ्रेम पे भी हम बात कर रहे हैं, वन आवर टाइम फ्रेम पे भी हम बात कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है। अब गाइज अगर मैं एस वन की बात करूं, सो एस वन के अकॉर्डिंग अगर मैं ओपन इंटरेस्ट भी कैलकुलेट करूं, ऑप्शन चेन के अकॉर्डिंग भी देखूं, सो ट्वेंटी टू थाउजेंड वन हंड्रेड ये हमारा पहला सपोर्ट रहने वाला है। अगर मैं एस टू की बात करूं, जो कि आपका सेकंड सपोर्ट रहेगा, वो रहेगा आपका अप्रॉक्सीमेटली बाईस हजार का लेवल, ठीक है। और गाइस जो आपका थर्ड और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहने वाला है, वो सीधा आपकी एक रेंज रहेगी, वो रेंज रहने वाली है आपकी इक्कीस आठ सौ पचास से लेके इक्कीस नौ सौ। क्योंकि मैं देख पा रहा हूं प्रीवियस चार्ट पे वन आवर टाइम फ्रेम पे काफी ज्यादा रिवर्सल्स और काफी ज्यादा ट्रेडिंग हमें इसी रेंज में देखने को मिली थी, जो कि हमारी कौन सी थी, वो थी हमारी इक्कीस आठ सौ पचास से लेके इक्कीस नौ सौ की range. So guys I hope आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स के लेवल, अ, हमारे क्लियर हो गए होंगे। गाइज अब मैं रिमूव करता हूँ, आपको कुछ इंपॉर्टेंट, अ, रेजिस्टेंस के लेवल बताता हूँ। जैसे कि आपको पता है ये हमारा ए टी एच था ऑल टाइम हाई, जहाँ पे एक डबल टॉप फॉर्मेशन हुई थी, डबल टॉप फॉर्मेशन बना के ही हमारा जो Nifty है वो करेक्ट हुआ है। गाइज अगर मैं पहली और बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात करूं, जो कि आपका आर वन का लेवल रहने वाला है, वो रहेगा आपका बाईस हज़ार दो सौ से लेके बाईस हज़ार दो सौ पचास एक रेंज रहने वाली है ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट सप्लाई जोन रहेगा। गाइस अगर मैं are to की बात करूँ, are to approximately आपका रहने वाला है बाईस हज़ार चार सौ का लेवल, ठीक है, 22,400 का ये लेवल रहने वाला है आपका। ये डेढ़ सौ पॉइंट की जो मैंने आपको रेंज दी है आर वन और are to के बीच में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और गाइस अगर मैं आर थ्री की बात करूँ, जहाँ पे करंटली काफ़ी ज़्यादा अच्छी कॉल राइटिंग हो रखी है, good good amount of call writing, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये आपका कौन सा डेटा बोल रहा है, ये आपका ऑप्शन चेन का ओ आई ओपन इंटरेस्ट का डेटा बोल रहा है, ठीक है, ये आपका ओपन इंटरेस्ट का डेटा बोल रहा है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाला है अगर मैं बाईस हज़ार पाँच सौ की बात करूं, ठीक है। सो गाइस जो आर वन रहेगा आपका वो बाईस हज़ार दो सौ से लेकर दो सौ पचास की रेंज रहेगी, are to आपका रहेगा बाईस हज़ार चार सौ का सीधा, और उसके बाद बाईस हज़ार पाँच सौ से हमें एक अच्छी सेलिंग या हमें एक हल्का सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है अगर ऊपर की तरफ हमें मार्केट्स जाती हुई दिख रही हैं कल के दिन, या हमें गैप अप ओपनिंग देखने को मिल रही है और वो सस्टेन हो रही है गैप अप ओपनिंग, तो हमें अगर बाईस हज़ार पाँच सौ तक जाती है तो हमें वहां से एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, because वो एक पाँच सौ हज़ार के जो राउंड लेवल्स होते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया, क्योंकि इन पे सबसे ज़्यादा कॉल राइटिंग होती है, पुट राइटिंग होती है, डिपेंडिंग कि प्राइस नीचे से ऊपर अप्रोच कर रहा है, ऊपर से नीचे अप्रोच कर रहा है, क्योंकि अगर नीचे से ऊपर अप्रोच कर रहा है तो ये वाला जो लेवल है ये रेजिस्टेंस की तरह ऐड करेगा, और अगर मान लीजिए ये ऊपर से नीचे अप्रोच कर रहा है तो यही वाला लेवल आपका सपोर्ट की तरह ऐड करेगा। क्योंकि मैं बार बार आपको वीडियोस में ये बताता हूँ अपनी, support when broken turns into resistance and resistance when broken turns into support. So guys I hope आपको ये लेवल्स क्लियर हो गए होंगे। गाइस अब मैं ना आपको एक सेटअप बताता हूँ अपना इंट्राडे का जो मैं यूज करता हूँ। अब उसके लिए हम फिफ्टीन मिनट्स पे चलते हैं, ठीक है। अब मैं टेन ई एम ए लगा रहा हूँ आप लोगों के लिए, पिवट पॉइंट फिबोनाची मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। सो गाइस टेन ई एम ए के अकॉर्डिंग देख पा रहे हैं अभी क्या हुआ था, हमें टेन ई एम ए के ऊपर एक क्लोजिंग नहीं मिल पा रही थी दो तीन दिन से, बट हुआ क्या, लास्ट ट्रेडिंग डे पे क्या हुआ, हमें टेन ई एम ए के ऊपर मार्केट्स क्लोज होती हुई दिखी। टेन ई एम ए के ऊपर, above ten E M A, above ten E M A हमें एक क्लोजिंग देखने को मिली थी, ठीक है। और ये जो क्लोजिंग देखने को मिली थी हमें एग्जैक्टली उसी लेवल पे मिली थी जहां पे एस थ्री था हमारा। एस थ्री कितने टाइम फ्रेम पे, फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे। और गाइज आपको मैं बार बार ये कहता हूँ, अगर मैं फिफ्टीन मिनट्स की बात करूं, अगर मैं इंट्राडे बेसिस पे बात करूं कि इंट्राडे का क्या सेटअप रहता है, कि हमें कैसे आइडेंटिफाई करना है कि जो हमारी मार्केट्स हैं वो ओवरबॉट रीजन में है या फिर जो हमारी मार्केट है वो ओवरसोल्ड रीजन में है। सो, काफी अच्छा एक इंडिकेटर ये होता है कि अगर मैं पिवट पॉइंट फिबोनाची को अप्लाई करूंगा तो अगर ओवरबॉट, अगर आर थ्री के ऊपर या आर थ्री पे ट्रेड कर रही है तो ओवरबॉट रीजन हो जाएगा। ओवरसोल्ड में आइडेंटिफाई करने के लिए या फिर वो एस थ्री के नीचे ट्रेड कर रही है या फिर एस थ्री पे ट्रेड कर रही है। सो इंट्राडे बेसिस पे वहां पे मार्केट ओवरसोल्ड कही, कही जाती है। और क्योंकि एस थ्री के ऊपर क्लोजिंग आई थी जो कि आपका एक्जैक्टली टेन ई एम ए भी था, जहां पे अपना twenty two thousand one hundred fifty का लेवल था, ये आपका एस थ्री भी था और इसके ऊपर भी आपकी सेम लेवल पे टेन ई एम ए का सपोर्ट था। सो गाइस टेन ई एम ए के ऊपर हमें क्लोजिंग देखने को मिली थी। अब इसको रिमूव करता हूं। अब मैं आपको ये बताता हूं कि टेन ई एम ए की क्लोजिंग कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। अगर मैं इंट्राडे ट्रेडिंग की बात करूं, अभी मैं पिवट पॉइंट्स बंद कर रहा हूं आप लोगों के लिए। सो गाइस जैसे कि हम देख पा रहे हैं, जैसे कि आपको मैंने बताया कि अगर मैं बात करूं बारह तारीख की, सो बारह तारीख को हमें एक नेगेटिव क्लोजिंग देखने को मिली थी, हल्की सी हमें गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली थी, ठीक है। और वो गैप डाउन ओपनिंग सस्टेन रही, फिर पूरा टाइम इसने ट्राई किया टेन ई एम ए के ऊपर क्लोजिंग देने का, बट टेन ई एम ए के ऊपर ये क्लोजिंग नहीं दे पा रहा था, ठीक है। टेन ई एम ए Ten E M A was acting as a resistance. और जिसने भी अपनी शॉर्ट की ट्रेड ले रखी होती है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अगर आपको टेन ई एम ए के ऊपर पॉजिटिव क्लोजिंग मिल जाती है तो हमें क्या करना होता है, हमें ये करना होता है कि हमें या तो पार्ट क्वांटिटी स्क्वायर ऑफ करनी कर देनी चाहिए, पार्ट क्वांटिटी हमें स्क्वायर ऑफ कर देनी चाहिए, या फिर हमें क्या करना होता है, पार्ट क्वांटिटी अगर हमें स्क्वायर ऑफ नहीं करनी होती तो पार्ट क्वांटिटी को हम ट्रेल कर सकते हैं। और अगर अपसाइड हमें टेन ई एम ए के ऊपर क्लोजिंग देखने को मिल रही है तो हम अपनी पार्ट क्वांटिटी भी एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि हमें अगर ऊपर जाती हुई दिख रही है टेन ई एम ए के तो हमें वहां पे अपना प्रॉफिट बुक शॉर्ट का कर लेना चाहिए। सो गाइज इसलिए भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर हो जाता है अगर मैं टेन ई एम ए की बात। सो गाइज I hope आपको इंपॉर्टेंस क्लियर हो गई होगी कि टेन ई एम ए कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस रहती है हमारे इंट्राडे ट्रेड्स में, और आप अगर टेन ई एम ए को यूज नहीं करते तो इसको आप जरूर अपने टेक्निकल analysis में इंप्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन स्ट्रैटेजी होती है ये। अगर मैं टेन ई एम ए की बात करता हूँ और अगर मैं पिवट पॉइंट फिबोनाची की बात करता हूँ, वो बताएगी ओवरसोल्ड ओवरबॉट लेवल्स भी बताएगी, और टेन ई एम ए बताएगी कि जो आपका ट्रेंड है, कि आपका जो ट्रेंड है अगर अपसाइड का ट्रेंड चल रहा है तो वो कब ब्रेक होगा। और गाइज अगर मान लो, अगर मान लो आपका डाउन साइड का ट्रेंड चल रहा है, सो डाउन साइड का ट्रेंड में अगर हम ट्रेड में बैठे हैं, या फिर मान लीजिए अगर हमने पुट बाय कर रखा है, अगर हमने पुट बाय कर रखा है या फिर हमने जो कॉल ऑप्शन है उनको सेल कर रखा है, तो हमें कब तक इन पोजीशंस को होल्ड करना है, तो कब तक हमें इनको ट्रेल करना है, कब तक हमें अपने टारगेट्स को ट्रेल करना है, कब तक हमें अपने एसएल्स को ट्रेल करना है, सारी चीजें बताता है ये टेन ई एम ए। क्योंकि गाइस मैं बार बार ये बोलता हूँ ई एम ए आपके चार्ट पे जरूर होना चाहिए अगर आप डेरिवेटिव्स में ट्रेड करते हो, प्राइमरीली इंडेक्सेस में, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करता है, जो अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया, क्योंकि हमें उसके ऊपर एक पॉजिटिव क्लोजिंग मिली नहीं थी और जैसे ही मिली हमें वहां से अपने या तो पार्ट क्वांटिटी बुक करनी है या फिर पूरी ही क्वांटिटी स्क्वायर ऑफ कर देनी है, क्योंकि अगर हमें और ऊपर जाता हुआ दिखता है सो there is no point कि आप अपना प्रॉफिट कम कर रहे हो, अपना जो पैसा जो आपको एक्चुअली में लेके जाना था उससे आप कम पैसा लेके जा रहे हो। क्योंकि कहीं ना कहीं मैं बोलता हूँ टेन ई एम ए अगर ऊपर की साइड ब्रेकआउट आ रहा है तो टेन ई एम ए को पकड़ लो, टेन ई एम ए जब तक चलते जा रहा है या फिर उसके नीचे की क्लोजिंग नहीं मिली तो टेन ई एम ए तक ही हमें अपने ट्रेड्स होल्ड करने होते हैं। लॉन्ग की बात करूं और अगर मैं डाउन साइड की बात करूं, जो अभी हमने बात करी कि अगर उसके ऊपर क्लोजिंग मिल रही है एक डाउन साइड के ट्रेड में तो हमें पार्ट क्वांटिटी या फिर फुल क्वांटिटी अगर और ऊपर जाते हुए दिख रही है प्रीवियस कैंडल से जहां पे हमने पार्ट क्वांटिटी हमने एग्जिट करी थी वहां पे हमने सारी पोजीशन में स्क्वायर ऑफ कर देनी है। सो गाइस I hope जो मैंने डिटेल्ड और बेहतरीन analysis आप लोगों का Nifty के ऊपर किया था, जो कि कल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल रहने वा-, जो कि कल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि कल हमारी एक्सपायरी रहने वाली है। कल का जो हमारा थर्सडे का दिन है वहां पे हमारी Nifty की एक्सपायरी रहने वाली है और ये लेवल्स आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और एक जो मैं आपको छोटा सा अपना इंट्राडे का ट्रेडिंग सेटअप दिया वो भी आपको मजा आ गया होगा देख के, जो टेन ई एम ए पिवट पॉइंट फिबोनाची की हमने बात करी। सो गाइस अगर आप लोगों के पास Demat Account नहीं है, सो गाइस फ्री लिंक्स आपको Demat Account ओपनिंग के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। You can go and open a free Demat account now और जाके आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। अगर मैं डेरिवेटिव्स की बात करूँ, सीधा डेरिवेटिव्स मत कूद जाना, इक्विटी से स्टार्ट करना, धीरे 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 जब पोर्टफोलियो बिल्ड होने लग जाए आपका, जब थोड़े बहुत पैसे कमाने लग जाए तो फिर आप डेरिवेटिव्स में उतर सकते हो। कभी भी मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ as a stock market coach कि आप सीधा डेरिवेटिव्स में कूद रहे हो without any prior knowledge. So guys अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करना जो ट्रेडिंग करते हैं, जो कि पार्ट टाइम ट्रेडिंग करते हैं, फुल टाइम ट्रेडिंग करते हैं, दोनों ही कैटेगरीज के ट्रेडर्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। सबके साथ जरूर शेयर करना। और गाइस कमेंट सेक्शन में अपने व्यूज जरूर बताना मेरे को कि क्या आप लोग कोई कैरी फॉरवर्ड ट्रेड्स लेके गए हुए हो या फिर आप किस टाइप की ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी इतनी ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट में यूज कर रहे हो, क्योंकि आपको पता है ऊपर भी काट रही है, नीचे भी काट रही है, ऑप्शन बायर्स ऑप्शन सेलर्स। अगर ऐसी मार्केट में कोई पैसा बना पा रहा है so he is an excellent trader. बहुत ही अच्छे से मतलब अपनी मैं बोलूंगा एक अब जो ट्रेड्स होती है वो अच्छे से एडजस्ट कर रहा है दोनों साइड की पोजीशंस की। अगर मेरे ट्रेडिंग प्लान के हिसाब से ये नहीं हो रहा तो मेरे को ये करना है, अगर ये हो रहा है तो ये करना है। तो बहुत ही ज़्यादा जो एडजस्टमेंट होती है ना, सारा खेल ही उसमें होता है। जो आपकी एक्चुअल ट्रेडिंग साइकोलॉजी होती है वो तभी प्ले में आती है जब आप ट्रेड्स अपने एडजस्ट कर रहे हो। तो जो आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी आपके ट्रेडिंग प्लान के हिसाब से चीज़ें नहीं होती तो आप अपनी ट्रेड जिसमें बैठे हो या आपने जो ले रखी है उसको आप कैसे एडजस्ट कर रहे हो, वही गाइस एक एक्चुअल ट्रेडर की यू नो पहचान होती है। सो गाइस आई होप आपको लेवल्स भी क्लियर हो गए होंगे। So guys thank you for watching all our videos. Please like and subscribe to our channel and do share all our videos with your friends and family. We'll be back with another great video for you. Thank you so much guys for watching. See you. Bye.